हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Examgurooji चैनल के daily current affairs के वीडियो में। आज 14 अगस्त 2020 है और आज की वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलिएगा। ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल से मिल जाएगी, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। उसके अलावा ये पीडीएफ आपको मिलेगी हमारे एप्लीकेशन पर, Examgurooji एप्लीकेशन का नाम है, जिसे आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं Examgurooji सर्च करके। यहाँ आपको daily current affair, free test, NCERT books, free videos और बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड कर लीजिए। और आपके लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका है, आज आखिरी दिन है जब इस स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। 15 अगस्त यानी कल शाम को 8 बजे से 9 बजे के बीच में ये टेस्ट होगा, जिसमें जीतने वाले को मिलेगा पहले 3 विजेताओं को एमपीपीएससी प्री प्लस मेंस का कोर्स, 10 विजेताओं को एमपीपीएससी प्री प्लस या फिर एसआई का कोर्स, 87 विजेताओं को एमपीपीएससी प्री एसआई या जेल प्रहरी की टेस्ट सीरीज और सभी पार्टिसिपेंट को 100 रुपये का डिस्काउंट आने वाले किसी भी कोर्स में भाग लेने के लिए। और ये 99 रुपये का आपको रजिस्ट्रेशन के लिए मिल जाएगा। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर आपको एमपीपीएससी कोर्स आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, यानी एमपीपीएससी सिलेक्ट करेंगे एप्लीकेशन में तो आपको ये स्कॉलरशिप टेस्ट मिल जाएगा एकलव्य स्कॉलरशिप टेस्ट के नाम से। बीस को पचास क्वेश्चन होंगे, पंद्रह क्वेश्चन एमपीजीके के होंगे, पच्चीस क्वेश्चन एमपीजीके के होंगे और पच्चीस क्वेश्चन करंट अफेयर के होंगे। टोटल पचास क्वेश्चन होंगे। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे थॉट ऑफ द डे की, जो आज का हमारा मोटिवेशनल पावरफुल थॉट है कि बीते हुए कल से सीखो, यानी कि जो आपका समय बीत गया है उसमें बहुत सारी चीज़ें हमने गलतियां करते हैं, उनसे अनुभव आता है, तो उन अनुभवों से आप सीखो और आने वाले कल को प्लान करो, तैयारी करो आगे आपको क्या करना है, आपको कैसे करना है, और आज को डट कर जियो। यही सफलता की अंतिम कुंजी है। अगर ये आपने कर लिया तो आपको कोई भी सफल होने से नहीं रोक सकता। तो आपको क्या करना है, जो कल आपका बीत गया उससे सीखना है, आने वाले कल के लिए प्लान करना है और आज को डट कर एक एक सेकंड को जीना है। इसी थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्विक रिवीजन कल के पढ़े गए करंट अफेयर के प्रश्नों का। पहला प्रश्न है कि पिता की पैतृक संपत्ति पर बेटी का समान अधिकार होता है, यह फैसला किसने दिया है? और ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। दूसरा प्रश्न, भारतीय सशस्त्र बलों ने किस प्रोजेक्ट को पुनर्जीवित करने का फैसला किया है? तो ये प्रोजेक्ट चीता है। तीसरा प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 12 अगस्त को मनाया जाता है। चौथा प्रश्न, भारतीय मूल की कमला हैरिस ये किस देश में उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार होंगी? ये अमेरिका में उम्मीदवार होंगी। वहीं पांचवा प्रश्न है कि किस देश की पूरी सरकार ने सरकार राजधानी में धमाके के बाद इस्तीफा दे दिया है? ये लेबनान की सरकार ने इस्तीफा दिया है। छठवां प्रश्न है कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तहत अब तक कितने लोगों के ऋण मंजूर हो चुके हैं हो चुके हैं? तो 5 लाख लोगों ने इसके लिए ऋण के लिए आवेदन किया था और इनमें से 1 लाख लोगों के आवेदन मंजूर हो चुके हैं। वहीं सातवां प्रश्न है कि हाल ही में रक्षा खरीद परिषद ने कितने रुपए की खरीद को मंजूरी दी है? तो यह 8,722 करोड़ की मंजूरी दी गई है। वहीं आठवां प्रश्न है कि फोर्ब्स की सर्वाधिक कमाई वाले टॉप 10 अभिनेताओं की सूची में इकलौते भारतीय कौन है? तो छठवें नंबर पर है अक्षय कुमार, एकमात्र भारतीय। और नवा प्रश्न है कि केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री ने किस डेटा रिकवरी सेंटर का शुभारंभ किया है? तो इसका नाम है कृषि मेघ के नाम से। और दसवां प्रश्न है कि किस क्षुद्र ग्रह पर पानी का सबसे बड़ा स्रोत मिला है? और ये सेरेस पर मिला है।
ये थे हमारे कल के पढ़े गए करंट अफेयर के प्रश्नों का क्विक रिवीजन। आगे बढ़ेंगे, आज के प्रश्नों की बात करेंगे और आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि पारदर्शी कराधान के लिए किसके द्वारा पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान नामक पोर्टल का शुभारंभ किया गया है? और ये पोर्टल का शुभारंभ किया गया है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है, तो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी और इनके द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। इस पोर्टल का नाम है पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान या transparent taxation honouring the honest, ये इसका नाम है। इस नए टैक्स प्लेटफॉर्म के तहत करदाता को faceless assessment, tax payers charter और फेसलेस अपील की भी सुविधा मिलेगी, यानी कि ऑनलाइन ही वो सारी चीज़ें कर पाएगा। और प्रधानमंत्री ने टैक्स पेयर्स चार्टर लागू करने की भी घोषणा की है। कोई अभी तीन चार देशों में ये जो है टैक्स पेयर्स चार्टर लागू है और इसके तहत होता क्या है कि करदाता जो होता है और इनकम टैक्स विभाग होता है उसके बीच में इसका उद्देश्य होता है विश्वास बढ़े, टैक्स पेयर्स को जो प्रॉब्लम्स आती है उनको कम किया जाए और अधिकारियों की जवाबदेही सुनिश्चित की जाए कि इतने समय के अंदर वो टैक्स पेयर की जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करे। आगे बढ़ेंगे, बात दूसरे प्रश्न की होगी कि सर्वाधिक दिन सत्ता संभालने वाले पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? तो ये रिकॉर्ड बना लिया है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने और इन्होंने तोड़ा है अटल बिहारी वाजपेयी जी का रिकॉर्ड, यानी कि बी ऑप्शन सही है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये सबसे अधिक दिन की देश की सत्ता संभालने वाले पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बन गए हैं और इससे पहले ये उपलब्धि भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर ही थी। वाजपेयी जी तीन बार देश के प्रधानमंत्री बने और कुल मिलाकर बाईस सौ अड़सठ दिन यानी कि दो हज़ार दो सौ अड़सठ दिन इस पद पर रहे, जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इससे ज़्यादा पद पर रह चुके हैं। अच्छा, इसमें कुछ और प्रश्न बन बन सकते हैं, जैसे सबसे अधिक समय तक प्रधानमंत्री भारत के कौन रहे हैं? तो 16 साल से ज़्यादा पंडित जवाहरलाल नेहरू जो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया था? तो वो अटल बिहारी वाजपेयी थे जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया था। आगे बढ़ेंगे, बात तीसरे प्रश्न की होगी कि विश्व अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? तो world organ day donation day जो मनाया जाता है, ऑर्गन डोनेशन डे, ये मनाया जाता है तेरह अगस्त को, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है, तो तेरह अगस्त को हर साल विश्व अंगदान दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसका उद्देश्य है कि अंगदान के बारे में जागरूकता फैलाई जाए, लोग अंगदान करें क्योंकि दुनिया में बहुत ज़्यादा अंगदानों की अंगदान की आवश्यकता है। भारत की बात करें तो हर साल हजारों लोगों की मृत्यु ऑर्गन फेलियर के कारण हो जाती है। अगर समय रहते उनको स्वस्थ अंग मिल जाए तो उनका जीवन बचाया जा सकता है। विश्व भर के अंदर पाँच लाख से अधिक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें अलग-अलग अंगों की आवश्यकता है और भारत में अंगदान की जो दर है वो बहुत कम है।
आगे बढ़ेंगे, बात चौथे प्रश्न की होगी कि आरबीआई ने चेक से होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए कौन सी सुविधा शुरू की है और इस सुविधा का नाम है पॉजिटिव पे, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है। तो आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने पचास हजार रुपये या उससे अधिक मूल्य का कोई चेक है तो उन सभी चेकों के लिए एक पॉजिटिव पे करके सुविधा शुरू की है, ताकि जो चेक से होने वाली धोखाधड़ी है, कई बार कोई फ्रॉड चेक, फ्रॉड चेक दे देता है, नकली चेक दे देता है, जाली चेक दे देता है, तो उससे बचने के लिए कंपनियों को सुविधा दी जाती है और ये एक प्रकार की धोखाधड़ी रोकथाम प्रणाली है। अब इसके अंतर्गत जब लाभार्थी जो होता है यानी जिसको चेक दिया गया है वो चेक को भुनाने के लिए जमा करता है, तो उस समय चेक की जानकारी पॉजिटिव पे के माध्यम से बैंक को प्रदान की गई जानकारी से मिलान की जाती है, यानी दोनों में कुछ ऐसी जानकारियां होती हैं जो बैंक के पास में और सिर्फ चेक में दर्ज होती है। अगर वो जानकारियां मिलती हैं तो ही चेक को भुगतान किया जाता है, अगर नहीं मिलती तो चेक को रिफ्यूज़ कर दिया जाता है। बात आरबीआई की करेंगे जिसने इसको मंजूरी दी है, घोषणा की है, तो एक अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई थी, मुख्यालय मुंबई में है और गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। आगे बढ़ेंगे, बात तीसरे पांचवें प्रश्न की होगी कि अमृत योजना रैंकिंग में शीर्ष पर कौन सा राज्य है और इसमें नंबर वन की रैंकिंग पर है उड़ीसा, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है। तो आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय, इस मंत्रालय ने अमृत योजना के तहत राज्यों की रैंकिंग जारी की और इस रैंकिंग में पिछली बार की तरह उड़ीसा नंबर वन पर है। इसने इस बार पिचासी दशमलव छः सात प्रतिशत का स्कोर किया है और उड़ीसा के बाद दूसरे नंबर पर है चंडीगढ़, तीसरे नंबर पर है तेलंगाना, चौथे नंबर पर है गुजरात और पांचवें नंबर पर है कर्नाटक। अमृत का अगर पूर्ण रूप से आपसे पूछा जाए तो इसका नाम है Atal mission for rejuvenation and urban transformation scheme. और इस योजना का उद्देश्य है कि जो देश के शहरी क्षेत्र हैं उन शहरी क्षेत्रों में घरों तक पाइप से जलापूर्ति की जाए, यानी कि पानी पहुंचाया जाए। इसके अलावा जो सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट है उनका निर्माण किया जाए और हरित स्थानों में सुधार लाया जाए। आगे बढ़ेंगे, बात उड़ीसा की करेंगे जो इस स्कीम में नंबर वन पर है। तो मैप में देख लीजिए, ये उड़ीसा है और भारत के पूर्वी तट पर ये स्थित है, बंगाल की खाड़ी के पास में। राजधानी भुवनेश्वर है, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक है, जिनके नाम भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड बन गया है और राज्यपाल यहाँ के प्रोफेसर गणेशी लाल हैं। लोकसभा की इक्कीस सीट, राज्यसभा की दस सीट, विधानसभा की एक सौ सैंतालीस सीट हैं। प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों की बात करें तो भीतरकनिका नेशनल पार्क है, सिमलीपाल अभ्यारण्य और गहिरमाथा कछुआ अभ्यारण्य है। वहीं प्रमुख बांधों में हीराकुंड बांध और इंद्र इंद्रवती बांध है। आगे बढ़ेंगे, बात छठवें प्रश्न की होगी कि हाल ही में किस स्पेस स्टार्टअप ने पहले निजी अपर स्टेज रॉकेट इंजन का परीक्षण किया है और इस स्टार्टअप का नाम है स्काई रूट, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। इसकी डिटेल देख लीजिए क्या है। तो इस एरोस्पेस स्टार्टअप है स्काई रूट एरोस्पेस, इसने एक ऊपरी चरण के रॉकेट इंजन का सफल परीक्षण किया है और ये स्वदेशी रॉकेट इंजन की क्षमता प्रदर्शित करने वाली पहली भारतीय कम, निजी कंपनी बनी है, ये आपको याद रखना है। ये रॉकेट इंजन था थ्री डी प्रिंटेड और इसका नाम नोबेल विजेता भारत के जो थे डॉक्टर सी वी रमन, उनके नाम पर इस इंजन का नाम रखा गया है। भारत ने हाल ही में अपना जो स्पेस सेक्टर है उसको निजी कंपनियों के लिए खोला है और भारत की जो कुछ निजी स्टार्टअप्स हैं ये हैं स्काई रूट, बेलाट्रिक्स और अग्निकुल। बात करेंगे हम सातवें प्रश्न की कि किसने बिना बैटरी वाले इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री और पंजीकरण की अनुमति दी है, और ये अनुमति दी गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, सॉरी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नहीं, भारत सरकार के द्वारा। बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है, ए ऑप्शन पे गलत टिक लगा हुआ है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो भारत सरकार ने, केंद्र सरकार ने पहले से बैटरी लगे बिना जो इलेक्ट्रिक वाहन है यानी उनको भी बिक्री और पूंजी पंजीकरण की मंजूरी दे दी है कि उनको बिना बैटरी के ही पंजीकृत किया जा सके, बेचा जा सके। इसका उद्देश्य ये है क्योंकि जो बैटरी होती है उसी की कीमत 30 से 40% तक इलेक्ट्रिक वाहन में होती है और इससे वाहन की लागत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इलेक्ट्रिक वाहनों की लागत में कमी लाया जाए, इसके उद्देश्य से ये फैसला किया गया है। जो केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय है, इसके मुताबिक रजिस्ट्रेशन कराते समय बैटरी के बारे में जानकारी देने की अब जरूरत नहीं होगी। बात करेंगे आठवें प्रश्न की कि कौन सी राज्य सरकार ने अरुणोदय योजना शुरू की है। अब ये योजना क्या है और किस सरकार ने शुरू की है, तो ये सरकार शुरू की है असम सरकार के द्वारा, जो एक पूर्वोत्तर राज्य है, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो लगभग 17 लाख परिवारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से असम सरकार ने 2 अप्रैल 2020 से राज्य में अरुणोदय योजना शुरू करने के लिए तैयारी कर ली है। और इस योजना के तहत जो पात्र परिवार होंगे उनको आवश्यक खाद्य पदार्थों को खरीदने के लिए प्रति माह 830 रुपए की राशि हर महीने के लिए दी जाएगी। और ये असम में अब तक की सबसे बड़ी प्रत्यक्ष लाभांतरण योजना है, क्योंकि ये राशि जो है उनके सीधे खाते में ट्रांसफर की जाएगी। बात असम की कर लेते हैं, मैप में देख लीजिए ये असम है। इसको पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है, सेवन सिस्टर्स में से एक राज्य है ये। इसका गठन हुआ था 26 जनवरी 1950 को। और इसके आसपास अगर आपको राज्य जानना है तो देख लीजिए, इस तरफ ये पश्चिम बंगाल है, नीचे की तरफ मेघालय है, ऊपर अरुणाचल प्रदेश है और इस तरफ नागालैंड है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये त्रिपुरा है, ये आप देखेंगे तो ये मिजोरम है और ये मणिपुर है। बात राजधानी की करेंगे तो यहाँ की राजधानी दिसपुर है। मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल है, बीजेपी की सरकार है, राज्यपाल प्रोफेसर जगदीश मुखी हैं। लोकसभा की चौदह सीट है, राज्यसभा की सात सीट है, विधानसभा की एक सौ छब्बीस सीट है। प्रमुख नेशनल पार्क्स की बात करें तो कांजीरंगा नेशनल पार्क आपको याद रखना है, सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक सींग वाले गेंडे के लिए बहुत फेमस है। नामेरी नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क है और ओरंग नेशनल पार्क है। आगे बढ़ेंगे, नब्बे प्रश्न की बात करेंगे कि steel authority of India limited यानी सेल, इसके अगले अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है और ये चुनी गई है शोभा मंडल, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो शोभा मंडल इनको सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड यानी कि पब्लिक इंटरप्राइजेस सिलेक्शन बोर्ड, इसके द्वारा steel authority of India limited यानी सेल के अगले अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। और ये वर्तमान अध्यक्ष हैं अनिल चौधरी, उनके स्थान लेंगी। और मंडल की बात करें तो ये सितंबर 2018 से सेल के निर्देशक वाणिज्यिक के रूप में काम कर रही थी। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी भारतीय इस्पात प्राधिकरण की बात करें तो 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को स्थापना हुई थी और ये एक महारत्न कंपनी है, ये आपको याद रखना है। और भारत की सबसे बड़ी इस्पात उत्पादित करने वाली भी कंपनी और भारत की सबसे बड़ी सरकारी कंपनियों में से भी एक है।
बात करेंगे दसवें प्रश्न की कि ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना है और ये बना है मुंबई, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो मुंबई का जो दादर ट्रैफिक सिग्नल है उस पर साइनेज चेंज किया गया है और उसके साइनेज पर इस प्रकार से अब महिलाओं की प्रतीक का इस्तेमाल किया जा रहा है और ऐसा भारत का पहला शहर बन गया है जिसने इसका इस्तेमाल करना शुरू किया है और ये मुंबई है। बृहन्नगर मुंबई नगर पालिका की बात करें तो इसके द्वारा ट्रैफिक सिग्नल पर वीमेन प्रतीक को प्रदर्शित किया गया है और इस पुरुष जो भारत और दुनिया भर भी एक पुरुष प्रधान समाज है, इसमें लिंग की समानता और बदलाव को दर्शाने को लेकर ये चेंजेस किए गए हैं। बात मुंबई की करते हैं तो ये महाराष्ट्र की राजधानी है, भारत की वाणिज्यिक राजधानी भी इसको कहा जाता है और ये सात अलग-अलग छोटे द्वीपों से मिलकर बनी है और इसको भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जब भी अंग्रेज लोग या यूरोप से कोई पहले भारत आते थे तो वो जहाज़ के माध्यम से आते थे और सबसे पहले वो भारत में आने के लिए मुंबई पर ही रुकते थे। मुंबई क्योंकि बड़ा पोत था तो इसलिए इसको भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। इसके अलावा मुंबई का जो नामकरण हुआ है मुंबा देवी के नाम पर हुआ, ये भी आपको याद रखना है। बात करेंगे अब कल के सवाल की। कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल कौन बने हैं और इस प्रश्न का सही उत्तर है मनोज सिन्हा। आप में से बहुत सारे लोगों ने इस प्रश्न का सही उत्तर दिया था। जिन्होंने सही उत्तर दिया उनको बहुत बहुत बधाई और जिन्होंने उत्तर नहीं दिया वो उत्तर जरूर दिया करो, आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। ये हमारी मध्य प्रदेश जेल प्रहरी 2020 के लिए टेस्ट सीरीज है, एमपीपीएससी के लिए टेस्ट सीरीज है, एमपीपीएससी के लिए नोट्स हैं और फुल कोर्स है। अधिक जानकारी के लिए नंबर पर आप व्हाट्सअप कीजिए। अब आज के सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं। आज का हमारा सवाल है कि भारत की पहली किसान रेल महाराष्ट्र से किस राज्य के बीच में चलेगी? तो कमेंट करके बताइएगा किस राज्य के बीच में इनमें से ही चलेगी। ये वीडियो कैसा लगा बताना मत भूलिएगा। आज की बात होगी यहीं समाप्त। आप लोगों का बहुत बहुत और बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।